दोस्तो हर रोज राशीफल रिलेटेट वीडियोज देखने के लिए हमारे चैनल अपडेट राशीफल को सब्सक्राइब करें दोस्तो इस चैनल पर आपको हर रोज सटिक भविशेवनी साथ ये आपके जीवन में आ रहे सभी परिशानियों का समाधान मिलने वाला है तो आप भी हमारे चैनल अपडेट राशीफल को सब्सक्राइब करें दोस्तो आज हम आपको कुंबर राशी के बारे में बताने वाले है कुंबर राशी वाले लोग पिछले जन्मा में क्या थे जानियर राश की बात कहने के तो आपकी राशी दो, तीन या चार आक्षरों की होती है लेकिन यह अपने अंदर आपके बारे में बहुत कुछ है छुपाई होती है आपके राशी आपके व्यक्तित्व से जुड़ी कई सारी बाते बताती हैं आपको भविशे से जुड़े राज भी खुलती है मगर हम इंसानों का सोवा होता है कि हम जितना अपनी भविश को जानने में रूची रखते हैं उतना ही हम अपनी अतीत या पिछले जन्म के बारे में जानने को भी उस्तोग रहते हैं पिछले जन्म में हम क्या थे? इंसान थे या और कोई जानवर? हमारा नाम क्या था? किस अक्षर शे था? हम कहां से थे? कहां रहते थे? हमारे कितनी उम्रती? ऐसे कई सवाल हमारे मन में आते हैं ऐसे सवालों का जवाब भी हमें उस्ताहित करता है तो चलिए आज हम आपको ऐसे ही जिग्या सोंग को शांत करते हैं आपको बताते हैं कि पिछले जन्म में आप 20 तरखे इंसान थे तो आई ये बात करते हैं कुमबर राशी के लोग दूसरे लोगों के लिए प्रेरना की तरह होते हैं आईसे लोग अच्छा करने की इच्चा रखते हैं और कामियाब होने के लिए प्रेरित होते हैं पर वह ऐसा इसले करते हैं ताकि लोग उनसे प्रेना ले आईसे लोग दूसरों को यह प्रेना देते हैं कि वह भी उससे काफी अच्छा कर सकते हैं जितना वह कर रहे हैं अपने पिछले जन्म में ऐसे लोग या तो प्रेरक मार्ग दर्शक या नेता रहे होंगे यानि कि कुम्बराशी वाली लोग पिछले जन्म में प्रेरक मार्ग दर्शक या नेता रहे होंगे तो दोस्ता आज की सुड़ों में बस इतना ही वीडियो कैस साल लगा कमेंट करके जरूर बताए साथी इस अश्यर जन्यकर राज को अपने दोस्तों के संग शेयर करना ना बुले तो मिलते एक नए विडियों के साथ धन्यवाद